लोकसभा चुनाव का प्रचार अपने चरम पर है। 21 राज्यों की 102 सीटों पर कल वोटिंग होनी है, लेकिन महाराष्ट्र के बारामती में इस बार अनोखी जंग देखने को मिल रही है। 7 मई को बारामती सीट पर होने वाले चुनाव में ननद और भाभी आमने सामने हैं। बारामती में एनसीपी शरद पवार की बेटी supriya sule और अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार में टक्कर में हैं। दोनों उम्मीदवार आज ही अपना नामांकन दाखिल करने जा रहे हैं। तय कार्यक्रम के मुताबिक पहले सुनेत्रा पवार पर्चा भरेंगी तो उसके बाद supriya sule नॉमिनेशन फाइल करेंगी। इस दौरान supriya sule और सुनेत्रा पवार गुट की तरफ से शक्ति प्रदर्शन भी होगा। नामांकन से पहले सुनेत्रा पवार अपने पति अजीत पवार के साथ आज सुबह पुणे के दगड़ू सेठ मंदिर गईं, भगवान गणपति का आशीर्वाद लिया सुनेत्रा पवार ने। तो ननद भाभी अपनी अपनी शक्ति का एहसास आज बारामती में कराएंगी, यानी कि वोट पड़ने से पहले आज नॉमिनेशन वाले दिन ही दोनों ही प्रत्याशी ननद भाभी अपनी अपनी शक्ति का एहसास कराने की कोशिश करेंगी। कौन कितना मजबूत है, किसके साथ ज्यादा समर्थक है, कौन कितनी भीड़ जुटा पाता है, ये आज दोनों दिखाने की कोशिश करेंगी। बारामती की बैटल बहुत दिलचस्प हो चुकी है। एक ही परिवार के दो कैंडिडेट चुनावी मैदान में हैं। एक तरफ बारामती जो कि पारंपरिक सीट रही है, जिसे गढ़ कहा जाता है शरद पवार का, उस बारामती से भतीजे अजीत पवार ने अपनी पत्नी को मैदान में उतारा है, तो शरद पवार ने अपनी बेटी supriya sule को मैदान में उतारा है।
आज मेरे लिए बड़ा दिन है। मैं फॉर्म भरने जा रही हूँ, इसलिए भगवान के पास हम आए थे, प्रार्थना की, उनका आशीर्वाद लिया, सबकी सेवा के लिए उनका आशीर्वाद मांगा और जीत के लिए भी आशीर्वाद मांगा कि वो सब भगवान के पास आशीर्वाद मांगने के लिए आते हैं।
अब बारामती में पवार परिवार की साख दांव पर लगी हुई है। supriya sule लगातार चौथी बार मैदान में हैं। पिता शरद पवार का आशीर्वाद है जिनको उनकी भाभी चैलेंज कर रही हैं। supriya sule के नामांकन में पूरा महाआघाड़ी कुनबा जुटेगा। पुणे में कांग्रेस और शिवसेना उद्धव गुट के नेता पहुंच चुके हैं। supriya sule के नामांकन में शामिल होकर एकजुटता दिखाने की कोशिश करेंगे। महाराष्ट्र की 48 सीटों पर महाआघाड़ी की ओर से मैसेज देने की कोशिश होगी supriya sule के इस नामांकन के दौरान।
supriya sule का साथ देने के लिए आज पूरा महाविकास आघाड़ी का कुनबा एकजुट हुआ है, पुणे में मौजूद है। हमारे साथ सचिन है, उनसे बात करें। सचिन जी, आज बड़ी एकता दिखाई दे रही है महाविकास आघाड़ी की supriya sule के नामांकन के लिए।
ये आघाड़ी पूरी ताकत के साथ है और इसीलिए अगर आपने देखा होगा कि पूना में कस्बे में भी जब ये हम लोग एक साथ लड़े तो यहाँ के ऊपर भी लोगों ने पूरी ताकत के साथ जो इम्पॉसिबल को पॉसिबल करके दिखाने का काम किया और मुझे लगता है वही चित्र पूरे पुणे जिले में हम लोगों को देखने को मिलेगा। आज जनमत हमारे साथ है, जनमत के आधार के ऊपर ही लोगों के बीच में जाने का निर्णय, जाने का काम हम लोग कर रहे हैं और बहुत ही उत्साह कार्यकर्ताओं में और विशेष तौर के ऊपर महाविकास आघाड़ी के नेताओं में देखने को मिलता है।
अजीत दादा का कहना है कि जीत इस बार उनकी होगी क्योंकि जमीन पे वो काम करे, उनका साथ देने के लिए देवेंद्र फडणवीस, एकनाथ शिंदे सहित तमाम महायुति के नेता भी आए हैं यहाँ पुणे में।
तो इतने बड़े मातबगर नेता को इतने बड़े नेताओं की जरूरत पड़ती है, इसमें ही आपको देखने को मिला होगा कि ये इलेक्शंस उनके लिए बहुत इजी जाएगी, ऐसा नहीं है।
एक आखिरी सवाल मेरा, जमीन पर भी क्या कोऑर्डिनेशन बन गया है सभी कार्यकर्ताओं में, नेताओं के दिल मिल गए हैं?
आप देखिए, सब कार्यकर्ता पुणे की जिला के बहुत ही ताकत के साथ एक साथ आए हैं और उसी ताकत के साथ वो आगे बढ़ने का काम कर रहे हैं और उसका नतीजा पुणे शहर में कस्बा ये बहुत ही बड़ा उदाहरण है।
हमारे साथ बाला साहब थोरात सर, आपसे मुझे बताइए क्या कहना चाहेंगे, ताई के लिए पूरा महाविकास आघाड़ी साथ में आया है,
नहीं, महाविकास आघाड़ी है, इंडिया अलायंस है और जो सब लोग इंडिया अलायंस के और आघाड़ी के साथ में है।
क्या किस तरह से जमीन पर किस तरह से एकता दिखाई दे रही है सर, ये बताइए।
हाँ, हमारी एकता है, सब साथ में।
तो बारामती साख का चुनाव बन चुका है और इसलिए दोनों ही दल, चाहे अजित पवार की बात करें चाहे शरद पवार की बात करें, अपनी अपनी शक्ति आज दिखाने की कोशिश करेंगे, किसके साथ कितना जन समर्थन है ये बताने की कोशिश करेंगे। अब बारामती का चुनाव इस बार क्यों दिलचस्प बना हुआ है, आइए आपको बताते हैं। ये वो सीट है जहां 55 साल से पवार परिवार का राज रहा है। 6 बार यहां से शरद पवार चुनकर विधानसभा पहुंचे हैं, 5 बार शरद पवार इसी सीट से सांसद चुने गए हैं। वहीं 3 बार supriya sule, जो कि शरद पवार की बेटी हैं, वो 3 बार यहां से सांसद चुनी गई हैं। 1991 से बारामती में अजीत पवार विधायक हैं। एक बार अजीत पवार सांसद भी सीट से चुने गए हैं। यानी कुल मिलाकर आप कह सकते हैं कि बारामती सीट जो है वो पूरे पवार परिवार के लिए गढ़ रही है, शरद पवार के लिए गढ़ रही है। अब परिवार अलग हो चुके हैं और परिवार के ही दो सदस्य मैदान में आकर इस सीट पर अपना अपना हक जता रहे हैं। एक तरफ है supriya sule तो दूसरी तरफ है सुनेत्रा पवार, जो कि अजीत पवार की पत्नी है। अब नामांकन से पहले supriya sule ने उम्मीद जताई है कि बारामती की जनता एक बार फिर उन पर भरोसा जताएगी। supriya sule ने कहा कि उन्हें अपने काम की बदौलत जीत का भरोसा है। अपनी भाभी के साथ टक्कर होने के सवाल पर supriya sule ने कहा कि अगर वो भावनाओं में फंसेंगी तो काम नहीं चलेगा, क्योंकि निजी नहीं विचारों की लड़ाई है। सुनिए सुनेत्रा पवार की दावेदारी को लेकर सुप्रिया ने क्या कहा।
लीडरशिप जिम्मेदारी की काम होता है और you have to always lead from the front. So a leader has very little time for emotions. Emotions में फंस जाएगा तो काम कैसे करेगा?
मैम, इवन सुनीता पवार जो है वो भी कॉन्टेस्ट करें आपके सामने, कैसे देखते हैं आप उनको?
नहीं, मैं नहीं देखती, ये विचारों की लड़ाई है। मेरा काम देख के, मेरा मेरिट देख के बारामती की माई बाप जनता जरूर मेरे साथ खड़ी रहेगी, ऐसा मेरा विश्वास है। आप ही के चैनल से मैं बहुत सारा कल आ चुका है और उस पर बोलने की क्या टिप जरूरत मुझे नहीं लगती, क्योंकि अभी इस निर्वाचन क्षेत्र में सबसे बड़ी जो समस्या है वो है पानी की। पानी में बहुत सारी जगह है, किसान है, पीने का पानी है, उसमें बहुत सारी दिक्कतें हो गई है। तो मेरे ख्याल से प्रशासन ने आज ये जो सूखा पड़ा है उसमें ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है।
supriya sule कह तो रही हैं कि इमोशनल नहीं होंगी क्योंकि ये फाइट विचारधारा की है, लेकिन supriya sule को कड़ी टक्कर उनकी भाभी देती हुई नजर आ रही हैं। इस बार बारामती बहुत आसान supriya sule के लिए नजर नहीं आ रहा है। बारामती की फाइट में पवार फैमिली आमने सामने है। 15 साल से सांसद supriya sule को हराने के लिए उनकी ही भाभी मैदान में है। सुनेत्रा पवार सामाजिक वर्कर के तौर पर एक्टिव रही हैं, लेकिन चुनाव का उनके पास कोई अनुभव नहीं है। पहली बार मैदान में अजीत पवार की ताकत और उनके महाराष्ट्र में सियासी खत पर भरोसा है। IndiaTV से एक्सक्लूसिव बातचीत में sunetra pawar खुलकर बोली, फैमिली में रिलेशन से लेकर चुनावी दंगल तक एक एक सवाल का जवाब दिया। राजेश कुमार की एक ग्राउंड रिपोर्ट देखिए।
पूरे देश में जिन कुछ चुनाव क्षेत्रों पर लोगों की पैनी नजर है उसमें महाराष्ट्र का बारामती भी है। लेकिन इस बार बारामती के चुनाव को कई नाम दिए जा रहे हैं। कोई कह रहा है कि ये ननद और भाभी के बीच की लड़ाई है, कोई कह रहा है राहुल गांधी और नरेंद्र मोदी के बीच का मुकाबला है, तो कोई कह रहा है कि अजीत पवार और शरद पवार के बीच की ये टक्कर मानी जा रही है। एनसीपी अजीत पवार की तरफ से सुनेत्रा पवार मैदान में है, इस वक्त हमारे साथ है। सुनेत्रा जी, जो इस तरीके की बातें की जा रही हैं कि ये ननद भाभी या फिर अजीत पवार शरद पवार के बीच का मुकाबला है या फिर राहुल गांधी और नरेंद्र मोदी के बीच का मुकाबला है, आप क्या मानती हैं, क्या क्या नाम देंगे इस मुकाबले को?
मुझे लगता है कि ये वैचारिक राजनीति का ये मुकाबला है। दादा ने जो वैचारिक भूमिका ली है उसी का ये मुकाबला है।
आप राजनीति, चुनावी राजनीति में आप आई, ये सबको अचंभित करने वाला था, क्योंकि इसके पहले आप सामाजिक कार्यों में देखी गई, राजनीति के मंच पर ज़रूर देखी गई, लेकिन आपने कई बार कहा कि आप चुनाव नहीं लड़ने वाली। ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी या ऐसा क्यों फैसला लेना पड़ा कि आपको चुनाव लड़ना पड़ा?
मजबूरी तो नहीं थी, ये तो मेरा फैसला था, क्योंकि आज आपको पता है कि अजीत दादा ने जो भूमिका ली तो उनके साथ मुझे डट के रहना ये मेरा कर्तव्य था, इसलिए मैंने ये भूमिका ली।
क्या अजीत पवार जो हैं अपने राजनीतिक जीवन के सबसे चैलेंजिंग वक्त से गुजर रहे हैं और यही वजह है कि आप साथ देने के लिए उनके साथ मैदान में, चुनावी मैदान में नजर आ रही हैं?
मैं हमेशा ही उनके, जब से शादी हुई तभी से मैं उनके साथ ही हूँ। अभी तो रहना ही है।
अभी क्या खास, अभी रहने के, अभी जो आप बार बार कह रहे हैं कि अभी रहना ही है, तो अभी का को वक्त को अगर आपको शब्दों में डिफाइन किया जा करने को कहा जाए, जो आप कह रहे हैं कि साथ में रहें, तो कैसे इस वक्त को आप डिफाइन करेंगे?
वैसे अभी तो राजनीति में ये सब चुनाव का समय आया था तो वो उम्मीदवार ढूंढ रहे थे, तो सबको लगा कि जनता ने भी कहा कि वहिनी जी को उम्मीदवारी दीजिए, तो सबने कहा, इसलिए फिर मेरा नाम उभर के आया और सबने बोला कि वहिनी को उम्मीदवारी दीजिए, इसलिए मैंने भी कहा चलो सब बोलते हैं तो चलो खड़े रहते हैं।
supriya sule हैं आपके खिलाफ, आपके ही परिवार की हैं, वो लगातार मीडिया में यही कह रही हैं या अपने बयानों में ये कह रही हैं, आपको अपना माँ बता, आप अपनी माँ बता रही हैं और बोल रही हैं कि माँ है वो हमारी, माँ से किस बात की लड़ाई।
हाँ, मैं तो वही आपसे मीन्स सबसे मैं बोल रही हूँ कि ये राजनीति जो है वैचारिक लड़ाई है, वैचारिक लड़ाई है ये तो रिलेशन की लड़ाई नहीं है। तो राजनीति के तरफ और रिलेशन रिलेशन की जगह होना चाहिए, यही मेरा भी कहना है।
लेकिन ये इस बयान को कैसे देखती हैं आप कि सुनेत्रा वहिनी तो हमारी माँ है?
वो हमारे रिलेशन तो अच्छे ही है ना।
तो दोनों ननद भाभी एक बात जरूर कह रही हैं कि ये पारिवारिक लड़ाई नहीं बल्कि वैचारिक लड़ाई है और इसीलिए हम लोग आमने सामने हैं और अपनी अपनी जीत का दम भी भरते हुए नजर आ रही हैं। supriya sule लगातार चौथी बार बारामती से सांसद बनने के लिए ताबड़तोड़ प्रचार कर रही हैं और बारामती से खुद की जीत का भरोसा जता रही हैं। IndiaTV से एक्सक्लूसिव बातचीत में परिवार से मिल रहे चैलेंज पर सुप्रिया ने क्या कहा, देखिए समीर भिसे की एक रिपोर्ट।
हमारे साथ इस वक्त supriya sule हैं, जो विद्यमान सांसद हैं, लेकिन इस बार का चुनाव उनके लिए हर बार के चुनाव से बेहद अलग है। वो किस तरह से है जानने की उनसे कोशिश करेंगे। चुनाव को देख के, इस माहौल को देख के क्या लगता है?
चुनाव चुनाव होता है, हर 5 साल में लोकसभा का होता है, लेकिन हमारे यहाँ कोई ना कोई चुनाव चलता रहता है। ये होता है, फिर जिला परिषद, फिर बैंक, कुछ ना कुछ चलता रहता है। और हर ख्याल से जो पॉलिटिकल हम सब होते हैं, वहाँ इलेक्शन सबसे बड़ी चीज़ होती है हम सब के लिए।
इलेक्शन बड़ी चीज़ होती है। अब इस वक्त बात हमेशा चलती कि पवार वर्सेस पवार, ऐसे में कितना कठिन है इमोशनल तौर पे, कितना कठिन?
वेल, इमोशंस तो टाइम हील्स एवरीथिंग, और ये हुए 6 महीने, 8-9 महीने होंगे अभी। सो क्लियरली घाव तो रह गए, लेकिन life is to go on because जिम्मेदारी अब बदल गई है और जिम्मेदारी जब पड़ती है तो जो विश्वास आप देख रहे थे पूरे, जब मैं घूमती हूँ जिस विश्वास से प्यार से लोग हमारे साथ खड़े हैं, तो उनके लिए तो लड़ना पड़ेगा।
जब उन्हें आप सुनेत्रा पवार को जब आप घूमते हुए देखती हैं, प्रचार कर रही हैं, आप नोटिस कर रही होंगे, उनके मुद्दे नोटिस कर रही होंगी, तो क्या लगता है?
नहीं, मैं नहीं फॉलो करती, मैं मेरे काम में इतने फंसी रहती हूँ तो क्या, लेकिन दूसरे के घर में नहीं झांकती।
आपके प्रतिद्वंदी हैं।
और मुझे इस देश के कोर इश्यूज क्या है वो पता है। मेरी लड़ाई उनसे बिल्कुल है ही नहीं। मेरी लड़ाई ये जो गलत नीतियाँ केंद्र सरकार की है उसके खिलाफ है। मैं इंडिविजुअल किसी के साथ कभी भी नहीं लड़ती।
तो बारामती के चुनावी टक्कर में फैमिली ट्विस्ट है। वहीं गांधीनगर में भी हाई प्रोफाइल प्रचार चल रहा है, क्योंकि ये सीट है गृहमंत्री अमित शाह की, जो आज गांधीनगर में ही है। यहां वो कल अपना नामांकन दाखिल करेंगे। नामांकन से पहले अमित शाह आज गांधीनगर में शक्ति प्रदर्शन कर रहे हैं। उन्होंने थोड़ी देर पहले यहां पर रोड शो किया। आज अमित शाह यहां पर कुल 4 रोड शो करने वाले हैं। सभी विधानसभा सीटों से होते हुए ये रोड शो there शाम तक चलेगा। रात 8 बजे वेजलपुर विधानसभा क्षेत्र में अमित शाह जनसभा को संबोधित करेंगे। पिछले 35 साल से बीजेपी सीट पर not out है। अमित शाह ने 2019 में 5.5 लाख से ज्यादा के अंतर से जीत दर्ज की थी। इस मार्जिन को डबल करने के इरादे से अमित शाह मैदान में उतर आए हैं और अब प्रचार प्रसार अपनी सीट पर करते हुए नजर आ रहे हैं। आज धुआंधार रोड शो कर रहे हैं। जितनी भी विधानसभा पड़ती हैं गांधीनगर लोकसभा सीट पर, उन तमाम विधानसभाओं को इस रोड शो के जरिए कवर करेंगे आज अमित शाह। और उनके रोड शो में भारी भीड़ कार्यकर्ताओं की नजर आ रही है, बीजेपी नेताओं की नजर आ रही है। पिछली बार जो मार्जिन था जीत का, उस मार्जिन को डबल करने की कोशिश इस बार बीजेपी कर रही है, गृहमंत्री अमित शाह कर रहे हैं। गांधीनगर सीट की अगर आप बात करेंगे तो गांधीनगर सीट बीजेपी का गढ़ रही है। यहां से बीजेपी कैंडिडेट्स जीतते रहे हैं। 2019 में तकरीबन 5 लाख से ज्यादा वोटों से अमित शाह ने यहां जीत दर्ज की थी और इस बार डबल करने का इरादा है, यानी 10 लाख के मार्जिन से जीत दर्ज करने का इरादा गृहमंत्री अमित शाह का है। कल वो नामांकन दाखिल करेंगे, लेकिन आज वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में यानी कि अपने क्षेत्र में घूमते हुए नजर आ रहे हैं, कार्यकर्ताओं के बीच में घूमते हुए नजर आ रहे हैं, पब्लिक के बीच में जोश भरने की कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं गांधीनगर में गृहमंत्री अमित शाह का ये जो रोड शो आप देख रहे हैं, ये रोड शो दरअसल 4 रोड शो हैं आज और ये देर शाम तक रोड शो चलेगा और फिर वेजलपुर में जाकर रात 8 बजे गृहमंत्री अमित शाह संबोधित करेंगे जनसभा को, वहां लोगों से मुखातिब होंगे गृहमंत्री अमित शाह। गांधीनगर सीट इसलिए अहम है क्योंकि सीट बीजेपी का गढ़ तो रही रही है। अच्छे मार्जिन से बीजेपी के प्रत्याशी यहां से जीतते हैं। 2019 में गृहमंत्री अमित शाह यहां से 5 लाख से ज्यादा के मार्जिन से जीते थे और इस बार इस मार्जिन को बढ़ाने का टारगेट गृह मंत्री अमित शाह ने रखा है। और इसी सिलसिले में आज अपने लोगों के बीच में जाकर रोड शो करते हुए गृह मंत्री अमित शाह नजर आ रहे हैं। कांग्रेस से सोनल पटेल चुनावी मैदान में जरूर हैं, लेकिन उनकी मौजूदगी कम नजर आती है अगर आप इस सीट की बात करेंगे। और इस वक्त एक बड़ी खबर आपको बता दें, अमेठी में कांग्रेस को जोरदार झटका लगा है। कांग्रेस नेता विकास अग्रहरी बीजेपी में शामिल हो गए हैं। राहुल का कैंपेन संभालते थे कभी विकास अग्रहरी, स्मृति ईरानी की मौजूदगी में बीजेपी में शामिल हो गए हैं विकास। ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं। देखिए, अमेठी जो कभी गांधी परिवार का मजबूत किला हुआ करता था, 2019 में राहुल गांधी की हार के बाद लगातार अमेठी कांग्रेस के हाथ से फिसलता गया। एक एक करके अमेठी रायबरेली के जो नेता थे उनका कांग्रेस से विश्वास छूटता गया। एक एक करके नेताओं ने बीजेपी का दामन थामना शुरू किया और अब विकास अग्रहरी जो कभी कांग्रेस के लिए यानी कि राहुल गांधी के लिए कैंपेनिंग की पूरी बागडोर संभाला करते थे, उनका चुनाव मैनेजमेंट देखा करते थे अमेठी में, वो बीजेपी में शामिल हो गए हैं स्मृति ईरानी की मौजूदगी में। आपको यहां जानकारी दे दें कि अभी अमेठी रायबरेली से कांग्रेस ने अपना उम्मीदवार तय नहीं किया है। गांधी परिवार चुनाव नहीं लड़ेगा, ये लगभग तय हो चुका है अमेठी और रायबरेली से। अमेठी में स्मृति ईरानी चुनाव प्रचार भी कर रही हैं, राहुल गांधी पर भी सवाल खड़े कर रही हैं, अमेठी के लोगों के बीच में जाकर उनसे वोट की अपील भी कर रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस का कुनबा लगातार टूटता हुआ नजर आ रहा है। कांग्रेस के जो साथी हैं वो लगातार कांग्रेस का हाथ छोड़कर बीजेपी में शामिल होते हुए नजर आ रहे हैं। राहुल का कैंपेन संभालने वाले विकास अग्रहरी बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। विशाल प्रताप सिंह मेरे सहयोगी जुड़ गए। विशाल, ये कितना बड़ा झटका है। एक तरफ स्मृति ईरानी चुनाव प्रचार के लिए उतर चुकी हैं, मैदान में डटी हुई हैं, कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी तक घोषित नहीं किया और अब अहम साथी हाथ छोड़कर जा रहे हैं।
बिल्कुल प्राची, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता है कि कांग्रेस पार्टी की जो उत्तर दिशा है उसके लिए बड़ा झटका है और अमेठी के लिए तो बहुत ही बड़ा झटका है, क्योंकि कोऑर्डिनेटर थे और राहुल गांधी करीबी माने जाते थे। अमेठी अगर लोकसभा की बात कर लिया जाए तो जगदीशपुर विधानसभा पड़ती है, जगदीशपुर के रहने वाले थे विकास अग्रहरी और लंबे समय से कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए थे। राहुल गांधी, प्रियंका गांधी जब भी अमेठी रायबरेली आते थे, विकास अग्रहरी की महत्वपूर्ण भूमिका होती थी। राहुल गांधी का कैंपेन भी वो संभाल चुका है। अमेठी चुनाव लड़े थे, अभी भी अटल नहीं है कि राहुल गांधी चुनाव लड़ेंगे नहीं लड़ेंगे, प्रियंका गांधी रायबरेली आएंगी नहीं आएंगी, उसका ये बड़ा झटका हुआ है। और केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी नेतृत्व में जो बीजेपी के अध्यक्ष हैं उनके सामने बैठ
ठीक है, जो कभी प्रचार संभाला करते थे वो अब भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं। अमेठी में कांग्रेस की हालत क्या है, इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है। शुक्रिया विशाल तमाम जानकारी के लिए।